नमस्कार मेरा नाम है दिवांशुतिवारी और आप देख रहे हैं लाइव उत्राखन एक खिलाडी जिसने भारती क्रिकेट की तस्वीर बदल दी एक खिलाडी जिसने भारत की तरफ से पहली 6 गेनों पे 6 चक्के मानने का किर्थिमान बनाया एक ऐसा खिलाडी जिसने विशो का दुबारा भारत की जोली में डाला हम बात कर रहे हैं युवराज सिंग का युवराज सिंग का करियर 17 साल का भले ही हो लेकिन उनके अंतरास्टी करियर में जो उन्होंने मकाम भारती ये क्रिकेट को दिया है वो कोई और खिलाडी नहीं दे सकता आपको बता दें कि युवराज सिंग एक ऐसे खिलाडी थे जिन्होंने भारत को एक ऐसा सपना दिखाया जो कभी कोई खिलाडी शायद ही सोच सकता है कि युवराज सकता हुवराज सकता हुवराज सकता है कि युवराज सकता हुवराज सकता हुवराज सकता है आज अपने सन्यास की घोशना कर चुके हैं। युवराज सिंग ने भारत को ना सिर्व विशुकब जितवाया बलकि 2007 का T20 विशुकब भी भारत के नाम करवाने में बड़ी भूमी का निभाई थी। अपनी रिटायर्मेंट स्पीच देते देते आज युवराज सिंग भावुक हो गए। उन्होंने कहा कि अपने 17 साल के करियर में मैंने इस खेल में बहुत बड़े उतार चड़ाव देखे हैं। मैंने इस खेल के लिए लड़ना सीखा है। खेलने के बाद लड़कर गिरना सीखा है और गिरने के बाद उठकर फिर आगे चलना सीखा है। यवराज सिंग ने ये कहा कि इस खेल ने मेरा करियर बनाया है, मैंने इस खेल के लिए खूब पसीना बहाया है, आगे आने वाली जिंदगी में, मैं कैंसर ग्रेस्ट लोगों के लिए बड़ा काम करना चाहता हूं. It was like touching the sky and then falling down at light speed and hitting the ground hard. As all this happened so quickly and that too when I was the peak of my career. But in that moment, everyone I knew to whom I mattered stood together for me. My fans, my friends, my family. thank you for both thank you for both my doctors Dr. Nitesh Rahodgi who took me for treatment to Dr. Lawrence Einhorn in US who also treated Lance Armstrong this brings to my next focus in life which is to help cancer patients through my foundation UVCAN at UVCAN we spread awareness about cancer and help the underprivileged by conducting screening camps funding their treatments and sponsoring education to the underprivileged cancer kids we have also started our own merchandising arm YWC for the foundation to help generate funds for the cause I really want to make a difference to society by setting examples through my inspiring story on a lighter note I would say I am extremely lucky to play 400 plus games for India I would have not imagined doing this when I started my career as a cricketer through this journey some matches that remain in my memory were the 2002 netvis final my first test 100 in Lahore in 2004 the 2007 test series in England हमें यकीन है कि युवरास सिंग की ये नई पारी उनके आने वाले जीवन के लिए बड़ी सफलताय लाई देखते रहें लाइव उत्राखंड खबरें उत्राखंड की ुवरास एंके जुवरास डंके वोरास